नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS में स्वागत है। आज 29 नवंबर है, है ना, 2022। सिक्सटी सेवेंथ bpsc को लेकर जो आंदोलन बुलाया गया है छात्रों के द्वारा, आज ही होगा, पटना में हो, दिल्ली में हो, जहाँ भी हो। आ, ये वीडियो बनाने का मुख्य उद्देश्य यही था कि आपको समर्थन करना चाहिए, भले ही आपका प्री हो गया हो या मेंस दे रहे हैं या bpsc अगला भी देना है, 68 भी देना है, तो भी आप इसी प्रोसेस के भाग हैं अभी। अगर नेक्स्ट देना है तो अगर सुधार नहीं होगा तो नेक्स्ट में फिर ऐसा ही होगा। अगर आप मेंस दे रहे हैं तो मेंस से फिर धांधली होगी, होती है। मैं ऐसे बच्चों को जानता हूँ जिन्होंने सिक्सटी फोर्थ का इंटरव्यू दिया था, उनके पास कॉल आता है इंटरव्यू से कुछ दिन पहले कि आपको फिक्स करना है तो आप बता दीजिए, फिक्स हो जाएगा। पहली बार सेलेक्ट हुए थे सिक्सटी फोर्थ के इंटरव्यू के लिए, इसलिए पहली बार कॉल आया। फिर सिक्सटी फाइव के लिए सेलेक्ट हुए, सिक्सटी सिक्स के लिए सेलेक्ट हुआ, लेकिन फिर कॉल आना बंद हो जाता है। एक बार कॉल ज़रूर आया था सिक्सटी फोर्थ के समय कि आपको फिक्स करना है इंटरव्यू, तो इतने पैसे दीजिए, फिक्स हो जाएगा, सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। तो ये चीज़ है, समस्या है, ये नकारा नहीं जा सकता है। तो अगर कोई प्रयास कर रहा है इस चीज़ के लिए कि सुधार हो इसमें, मुख्य मोटिव सुधार ही है। सिक्सटी सेवेंथ बहुत ही छोटा सा एक आपको दिख रहा है कि सिक्सटी सेवेंथ के लिए आंदोलन हो रहा है, मूल आंदोलन हो रहा है सुधार के कारण। सुधार होना चाहिए इसमें, प्रोसेस में सुधार होना चाहिए, ट्रस्ट बनना चाहिए। ट्रस्ट बनने के बाद 115 भी कट ऑफ चला जाएगा तो भी विश्वास कर लेंगे कि हाँ 115 जेन्युइन कट ऑफ है। और ट्रस्ट नहीं बनेगा तो 100 नंबर कट ऑफ जाएगा तो भी उस पर धांधली का आरोप लगता रहेगा, और धांधली हुआ है, ये सत्य है। 9 सवाल सीधा सीधा गलत है, कोई भी पढ़ने वाला स्टूडेंट देखता है 9 सवाल नहीं भी तो कम से कम 5 से 6 सवाल तो गलत हैं ही, इसका कोई माए बाप नहीं है। 5 से 6 सवाल कम नहीं होते हैं, समझ रहे हो ना। किसी का 106 नंबर आ रहा है, 5 से 6 सवाल में तो पास हो जाता, मेंस दे रहा होता। तो अगर आप मेंस भी दे रहे हैं तो उसके बाद फिर परिणाम में यही चीज़ आपको दिखेगा, कट ऑफ से 10 नंबर कम, 15 नंबर कम, 20 नंबर कम में आपका सिलेक्शन रोक दिया जाता है अचानक से, है ना। तो इसलिए जहाँ भी आंदोलन हो रहा है, अगर पटना में हैं आप तो पटना में सपोर्ट कीजिए। बिहार से सब जगह से लोग पहुँच रहे हैं। एक कमेंट दिखाता हूँ मैं, नाम पर मत जाना, यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो इस हद तक लोगों का डिटर्मिनेशन है इस चीज़ को लेकर। पटना में अगर प्रदर्शन हो रहा है तो वहाँ पर जाना चाहिए। मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली में होगा तो मैं वहाँ पर ज़रूर जाऊँगा, शाम को होगा या दोपहर को होगा, मैं वहाँ पर ज़रूर जाऊँगा। ओके, आपको भी जाना चाहिए। बस कहने का मोटिव यही था, आज का वीडियो बनाने का यही था मेन, कि मुख्य रूप से खुल्लम खुला समर्थन करना चाहिए किसी चीज़ को, डरना नहीं चाहिए सरकार से, सिस्टम से, क्योंकि हम इसका एक बार चेन शुरू होता है, एक अयोग्य चुना जाएगा तो दूसरे अयोग्य को चुनेगा अगली बार वो, फिर वो अगले अयोग्य को चुनेगा। यही चेन चल रहा है बिहार में। इस चेन को तोड़ना ज़रूरी होता है, है ना? नहीं तो सारे अयोग्य भरते जाएंगे। आप कितना भी तैयारी कर लीजिए, पाँच साल से, छः साल से, सात साल से, कितना भी कोशिश कर लो, नहीं होगा सिलेक्शन, है ना? तो इसीलिए आपको जाना चाहिए। अपने लिए जाइए, किसी दूसरे के लिए नहीं, किसी नेता के लिए नहीं, किसी एहसान करने के लिए नहीं, अपने लिए, क्योंकि आप ही को एग्ज़ाम देना है, है ना? फेल होने के बाद ये ना लगे कि मैं धोखाधड़ी के कारण फेल हुआ हूँ। मेहनत करके जब कोई फेल होता है तो एक सेटिस्फेक्शन रहता है, चलो मैंने प्रयास किया सही, नहीं हुआ वो अलग चीज़ है। लेकिन किसी के कारण से अगर आप फेल होते हो तो वो गिल्ट हमेशा रहता है। ओके, इसलिए आपको जाना चाहिए। यही दो चार मांगे हैं और जो भी लीड कर रहे हैं उन्होंने एक ही चीज़ बोला है कि सबसे पहले तो इसमें डिसिप्लिन ही होना चाहिए आंदोलन में, और कुछ भी नहीं होता। ओके, और अहिंसात्मक तरीके से बस मौन रह के विरोध जताना है और कुछ भी नहीं करना है। ओके, तो बस यही तक था वीडियो आज का, और कुछ भी नहीं था। ये मांगे हैं कुछ जिसको कल मैं वीडियो पीडीएफ शेयर कर दिया था मैंने इसका photo. Thank you so much आप सभी का, और कुछ भी नहीं बोलना है बस मुझे ये छोटा सा था। और आज ये पढ़ने का चार बजे तक तो कोई वीडियो नहीं आएगा, उसके बाद वीडियो अपलोड हो सकता है। चार बजे तक समर्थन के कारण मैं खुल्लम खुल्ला समर्थन करता हूँ, मुझे कोई शर्म नहीं आती बोलने में, ना तो मुझे डर लगता है। ओके, तो चार बजे तक इसलिए आज कोई और वीडियो नहीं आएगा पढ़ने लिखने का, उसके बाद अपलोड ज़रूर कर दूंगा मैं एक आध वीडियो आज। ओके, तो ऑल the best सभी को, थैंक यू सो मच.